Uttarakhand कांग्रेस ने विधानसभा में बैकडोर से हुई नियुक्ति के बाद बिना नोटिस के कर्मचारियों को नौकरी से निकाले जाने पर सवाल खड़े कर दिए हैं। दरअसल कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने कहा कि विधानसभा अध्यक्ष ने जल्दबाजी में बिना नोटिस दिए कर्मचारियों को निकाल दिया, जो कि गलत है। कांग्रेस ने कर्मचारियों को निकालने की लड़ाई नहीं लड़ी थी, बल्कि कांग्रेस ने बैकडोर से भर्ती करने वाले नेताओं के खिलाफ कार्रवाई के लिए इस लड़ाई को लड़ा था।
नियुक्तियों को लेकर चल रहे प्रकरण में ये बहुत ही दुखद पहलू देखने को आया कि जल्दीबाजी में बिना नोटिस दिए हुए लोगों को बर्खास्त करने की कार्रवाई विधानसभा अध्यक्ष के द्वारा की गई है, जो अपने आप में केस को कमज़ोर करती है। कांग्रेस की लड़ाई किसी की नौकरी से उसको हटाने के लिए नहीं थी। कांग्रेस ने लड़ाई इसलिए लड़ी थी कि जिन नेताओं पे जनता ने भरोसा करके उनको इस योग्य बनाया था कि वो बड़े बनेंगे और लोगों को छाया देंगे बड़े वृक्ष के रूप में, वो ना करके इन लोगों ने अपने परिजनों को बैकडोर से नौकरियाँ दिलाने का काम किया, जिसमें योग्य बच्चे, चाहे वो लड़के हों लड़कियाँ हों, उनकी नौकरियाँ लगनी चाहिए थी। उनके स्थान पर अपने परिवार के लोगों को बैकडोर से इन लोगों ने नौकरियाँ लगाई। क्या वो सामने आकर माफ़ी मांगेंगे? आदरणीय गोविंद सिंह कुंजवाल जी ने सर्वोदयी नेता होने का परिचय देते हुए सामने आकर यह कहा कि मैंने गलती की है और मुझे मेरी गलती की सज़ा मिल रही, मैं चुनाव हार के आज घर बैठा हूँ।